तो फ्रेंड्स मेरा नाम है मनीज ओ फ्रेंड्स आज मैं आपसे बात करने वाला हूं टोयटा एनो आके ब्रेक डिस्क के बारे में तो आज हम फ्रेंड्स कार की ब्रेक डिस्क जो इसका रोटर है उसको रिप्लेस करेंगे उसके लिए हमें इसका वील है इसको हो लेंगे और तो इसकी पराइड डिस्क है यहां पर लाइनिंग हो चुकी है तो को हम चेंज करने वाले है। हमने सब्सक्राइब इसका भील खोल दी है। तो यहां पर देख सकते हैं कि यहां से इसकी डिस्क पर रही है कुछ लाइनिंग बन चुकी है और इस साइट थोड़ा जादा इसने गया पर साइट थोड़ा कम हो तो इस्लिए इसकी स्लौड़ रही हम प्रेइस करते हैं को यहां पर हमें पीछा से साइटario की साइट और तो यह दौना बोल्ट हमें खोल ले होंगे तो खोल करके हम इसके ब्रेक डिस प्रोटर को उसको रप्लेस करते हैं उसके बाद हमें खोलना हुआ इसमें 17 नम्मर स्पैनर से 2 बोल्ट की पीछे हो रहे हैं तो हमें जैकिंग की लोकेशन में आपको दालते हो यह इसका तो हमने इसका ब्रेक कैलिबर हडा दिया है तो हमें आप डिसके इसमें फिटिंग करेंगे तो यह इसका नया रोटर है वो यही जीली इस तरीके से फिटिंग हो जाता है करेंगे तो हमें जीली इसका अपको यही जाता है करेंगे तो हमें आपको यही जाता है तो फेंड्स ही हमें दोनों बोल्टिस के सतना नंबर स्पेंगर से दोनों को आइट कर देना है तो अभी हम इसके ब्रेक पैड है वो भी हमने रिप्लेस किया इसके यह न्यू ब्रेक पैड है तो यह भी हमें चेंज करने होते हैं जब भी हम नए रॉटर प्रेप्लेस करते हैं तो तो इसके लिए आपको ग्रीशिंग करना होता है तो अल्लेडी में पहले इसको ग्रीशिंग कर दिया है यह पन इसकी फीर रोनी चाहिए अगर यह पिंजाम होगा तो ग्रेक पैड जल्दी खताम होगा अगे सबस्क्रेट तो यह पूरा complete हो चोगा है तो बापास हम इसको उसी तरीके से पूरा wheel fit कर देते हैं तो जिस तरीके से हमने इस साइट का रिप्लेस किया है इसका brake disc rotor तो हमने इसका right साइट का भी उसी तरीके से रिप्लेस किया हुआ है यह आप देख सकते हैं हमने इसमें निव रोटर फिडिंग किया हुआ है और निव ब्रिक पैट डाले हुए है तो यह गार दी ट्वेटा इन होगा ओके फैंट्स तो आपको अगर यह वीडियो हमारा अच्छा लगा है तो पीस हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए अपरे फैंट्स के साथ और अगर आपका कोई सवाल जवाब सुझाब है तो मैं कमेंड कीजिए ओके फैंट्स थैंक्यू